नमस्कार मित्रों, इस video में हम आपको कुछ महत्वपूर्ण सवाल बताने वाले हैं जो आपसे किसी भी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, तो video को अंत तक जरूर देखें। आपका पहला सवाल है, मनुष्य के दिमाग का वजन कितना होता है? आपके ऑप्शन है ए 800 ग्राम, बी 1200 ग्राम, सी 1400 ग्राम, डी 1700 ग्राम। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी 1400 ग्राम। आपका अगला सवाल है, इनमें से कौन सा बैंक देश का सबसे पहला बैंक है? आपके ऑप्शन है ए केनरा बैंक, बी भारतीय state bank, C Punjab national bank, D bank of Hindustani. आपका सही जवाब है option D bank of Hindustani. आपका अगला सवाल है, भारत का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? आपके ऑप्शन है A Mumbai, B Kolkata, C Delhi, D Madras. आपका सही जवाब है ऑप्शन ए मुंबई। आपका अगला सवाल है, भगवान बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? आपके ऑप्शन है A Amit, B Chandan, C Siddharth, D Vardhaman. आपका सही जवाब है ऑप्शन सी सिद्धार्थ। आपका अगला सवाल है, कौन सा जानवर आसमान की तरफ नहीं देख सकता है? आपके ऑप्शन है ए जिराफ, बी हाथी, सी भालू, डी सुअर। आपका सही जवाब है ऑप्शन डी सुअर। आपका अगला सवाल है, मुख्यमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी है? आपके ऑप्शन है ए 25 वर्ष, बी 30 वर्ष, सी 35 वर्ष, डी 18 वर्ष। आपका सही जवाब है ऑप्शन ए 25 वर्ष। आपका अगला सवाल है, कौन सा ग्रह सूर्य का चक्कर सबसे कम समय में लगाता है? आपके ऑप्शन है ए बुध ग्रह, बी शुक्र ग्रह, सी पृथ्वी, डी मंगल ग्रह। आपका सही जवाब है ऑप्शन ए बुध ग्रह। आपका अगला सवाल है, किस फल में कभी कीड़ा नहीं पड़ता है? आपके ऑप्शन है ए केले में, बी अमरूद में, सी आम में, डी अनार में।
आपका सही जवाब है ऑप्शन ए केले में। आपका अगला सवाल है, ऐसा कौन सा जानवर है जो 30 फीट तक छलांग मारता है? आपके ऑप्शन है ए हिरण, बी बंदर, सी चीता, डी कंगारू। आपका सही जवाब है ऑप्शन डी कंगारू। आपका अगला सवाल है, किस देश में मच्छर नहीं पाए जाते हैं? आपके ऑप्शन है A Bharat, B Italy, C Japan, D France. रोजाना ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ऑन कर लीजिए। आपका सही जवाब है ऑप्शन डी फ्रांस। आपका अगला सवाल है, कौन सा देश कभी गुलाम नहीं हुआ? आपके ऑप्शन है A Sri Lanka, B Bhutan, C Nepal, D चीन। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी नेपाल। आपका अगला सवाल है, मसालों की रानी किसे कहा जाता है? आपके ऑप्शन है ए तेज पत्ता, बी इलायची, सी लाल मिर्च, डी लौंग। आपका सही जवाब है ऑप्शन बी इलायची। आपका अगला सवाल है, किसे उगते हुए सूरज का देश नाम से जाना जाता है? आपके ऑप्शन है A France, B Sri Lanka, C Japan, D Italy. आपका सही जवाब है ऑप्शन सी जापान। आपका अगला सवाल है, भारत का राष्ट्रीय वृक्ष कौन सा है? आपके ऑप्शन है ए बरगद, बी आम, सी पीपल, डी नीम। आपका सही जवाब है ऑप्शन ए बरगद। आपका अगला सवाल है, हिंदी बोलने वाली रोबोट का क्या नाम था? आपके ऑप्शन है A Katrina, B Himanshi, C Reshma, D इनमें से कोई नहीं। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी रेशमा। आपका अगला सवाल है, चूहा एक साल में कितने बच्चों को जन्म दे सकता है? आपके ऑप्शन है ए लगभग 800, बी लगभग 1000, सी लगभग 1200, डी लगभग 1500।
आपका सही जवाब है ऑप्शन बी लगभग एक हजार। आपका अगला सवाल है, विश्व रक्तदान दिवस किस दिन मनाया जाता है? आपके ऑप्शन है ए 18 जून, बी 30 जून, सी 22 अप्रैल, डी 15 जून। आपका सही जवाब है ऑप्शन डी 15 जून। आपका अगला सवाल है, बंदर का औसत जीवन काल कितना होता है? आपके ऑप्शन है ए 20 वर्ष, बी 15 वर्ष, सी 25 वर्ष, डी 18 वर्ष। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी 25 वर्ष। आपका अगला सवाल है, खो खो में कितने खिलाड़ी एक टीम में होते हैं? आपके ऑप्शन है ए 11 खिलाड़ी, बी 17 खिलाड़ी, सी 9 खिलाड़ी, डी 12 खिलाड़ी। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी 9 खिलाड़ी। अब ये सवाल आपके लिए है, आप सभी इसका जवाब कमेंट में जरूर बताएं। शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? आपके ऑप्शन है ए 6 सितंबर, बी 5 सितंबर, सी 7 सितंबर, डी 9 सितंबर। आपका सही जवाब क्या होगा प्लीज कमेंट में जरूर बताएं। प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें।